देखेंगे। और सिंपल सा टॉपिक है, क्वेश्चन नंबर हमारा 39, पहले इसका लेजर और फिर उसके बाद इसका हम पोस्टिंग देख लेंगे, जर्नल एंट्री के केस में कैसे करेंगे। तो Z रिटायर हो रहा है इसके अंदर, तो Z को मैं पहले ही मार्क कर लेता हूं कि जी Z रिटायर है, है ना। इंपॉर्टेंट 38, 39 क्वेश्चन है, मैंने 38 तो नहीं लिखा, हाँ 39 है। कहता है goodwill of the firm valued, और फर्म का वैल्यूड है 34,800। अगर हमारा फर्म का गुडविल वैल्यूड है तो हमें पहले किसका निकालना चाहिए बताइए, Z का, पार्टनर का। तो मैं इस साइड में निकाल लेता हूं Z share of goodwill, Z share of goodwill, और यहां पे देखा जाए Z शेयर ऑफ गुडविल के अंदर क्या है हमारा 34,800, 34,800, और Z का हिस्सा निकाल लेते हैं। Z का हिस्सा आपको गिवन है यहाँ पे वन बाय, बताइए वन बाई सिक्स। तो यहां मैं प्रीमियम भी कैलकुलेट कर लेता हूं, 34,800 डिवाइडेड बाय सिक्स यानी 5800। नाउ 5800 रुपीस, बताइए कि 5800 रुपीस क्या होगा, किसमें डिस्ट्रीब्यूट होगा, कौन देगा, यानी X और Y देगा Z को, किस रेशो में, अच्छा गेनिंग रेशो, किसमें दिया जाएगा, गेनिंग रेशो में। अब यहां पे देखा जाए तो न्यू रेशो हमें क्वेश्चन में गिवन नहीं है, तो गेनिंग रेशो जो बनेगा हमारा थ्री इज टू टू। तो मैं डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूं, मैं लिख दूंगा बाय एक्स कैपिटल और बाय वाइज कैपिटल, और 5800 को बांट देते हैं हम three two two divide five into three, इस अकाउंट में आ जाएगा 3480 और इधर आ जाएगा 2320 रुपए, ठीक है ना। अब दूसरी एंट्री, इसकी डबल एंट्री कहां करेंगे, टू साइड में। टू साइड में किस नाम से किया जाएगा, टू जेड को दिया गया है तो जेड के नाम से, जेड कैपिटल, जेड कैपिटल 3480 और यहां पे अच्छा 80 है 20 है, 80 है, तेईस सौ बीस, ठीक है ना, तेईस, तेईस सौ बीस रुपए। तो ये हमारा फर्स्ट एडजस्टमेंट कंप्लीट हो गया। अगर मैं इसकी जर्नल एंट्री की बात करूं तो जर्नल एंट्री हमने ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल वाले टॉपिक में किया है। जर्नल एंट्री क्या ड्रॉ होगा सोचते रहना, क्योंकि जब हम जर्नल एंट्री करेंगे तो फिर ये हेल्प करेगा। जर्नल एंट्री हो जाएगा हमारा X capital account debit, Y capital account debit to Z capital account. समझ रहे हो ना बात को? चलिए अगले पॉइंट पे अगर हम चलें फिर से अगले एडजस्टमेंट पे, वैल्यू ऑफ पेटेंट, जो पेटेंट है हमारा रिड्यूस बाय ट्वेंटी परसेंट। तो सबसे पहले मैं यहां पेटेंट लिख लेता हूं। पेटेंट कितने का है? दस हजार। पेटेंट दे रखा है क्वेश्चन में आपको, और ये दस, आ, बीस परसेंट से कम हो गया तो माइनस कर देंगे, लेस रिड्यूस और रिड्यूस दो हजार। सेकेंड एंट्री की अगर हम बात करें इसकी, तो ये सेकेंड एंट्री कहां चले जाएगा हमारा रीवैल्यूएशन के टू साइड में, और टू साइड में क्या जाएगा हमारा पेटेंट,
पेटेंट दो हजार से माइनस
और दो हजार रुपए आ गया। ठीक है, अब इसकी जर्नल एंट्री दिमाग में सोचो, जब कभी भी हमारा एसेट्स कम होगा ना तो वो क्रेडिट हो जाना चाहिए, और एसेट्स बढ़ेगा तो वो डेबिट हो जाना चाहिए। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अब जब एसेट्स कम होगा तो क्रेडिट तो करेंगे ही, लेकिन डेबिट भी तो करने के लिए कुछ चाहिए। एसेट्स घटे या बढ़े दोनों का रीजन है रिवैल्यूएशन। ठीक है ना। अब मैंने बोला एसेट्स कम हो रहा है तो क्रेडिट करोगे और डेबिट किसको करोगे? रिवैल्यूएशन को। अगर एसेट्स बढ़ेगा तो डेबिट करेंगे एसेट्स को, लेकिन क्रेडिट अब किसको करेंगे? रिवैल्यूएशन को। सेम लाइबिलिटी बढ़ जाए तो क्रेडिट होता है, और लाइबिलिटी घट जाए तो क्या होता है? डेबिट होता है। उल्टा होता है ना लाइबिलिटी के अंदर। तो लाइबिलिटी अगर बढ़ रहा है तो हम डेबिट, आ, क्रेडिट कर देंगे लाइबिलिटी को, लेकिन डेबिट करने के लिए भी तो कुछ चाहिए, रिवैल्यूएशन। ठीक है ना। जर्नल एंट्री में देखेंगे, क्योंकि इसको पूरा मैं एक बार पूरा प्रैक्टिकल करूंगा, उसके बाद जर्नल एंट्री करेंगे इसकी। अब आगे कहता है मशीनरी टू नाइंटी परसेंट। अब टू का मतलब क्या होता है, जब कभी लिखा होता है ना टू, तो इसका मतलब होता है इतना बच गया। एक होता है बाय, बाय का मतलब इतने से घट गया है, यहां पे टू वर्ड लिखा है तो इसका मतलब इतने रुपए का मशीनरी बच गया है। तो अब हम ध्यान से देखें मशीनरी कितना था हमारा यहाँ पे पचास हजार, और बोलता है नब्बे परसेंट बच गया है, तो इनडायरेक्टली कहता है दस परसेंट घट गया है, तो लेस कर देंगे डेप्रीशिएशन काइंड ऑफ दस परसेंट पांच हजार, और ये मेरा नुकसान है और इस नुकसान को रिकॉर्ड किया जाएगा टू मशीनरी
पाँच हजार।
टू मशीनरी कितने का?
पाँच हजार।
पाँच हजार। कोई डाउट? दो एडजस्टमेंट डन कर चुके हैं हम। तीसरे एडजस्टमेंट का provision for doubtful debts to be six percent on debtor, और डेटर के ऊपर सिक्स परसेंट है, तो सबसे पहले हम यहां लिखेंगे डेटर, और डेटर कितने का है?
चालीस हजार।
चालीस हजार रुपए का। हमें नेट नहीं लिखना होता, ग्रॉस लिखना होता है। तो चालीस हजार बोलता है सिक्स परसेंट बनाइए, तो लेस पीएफडी सिक्स परसेंट चौबीस सौ, सिक्स परसेंट क्या आ गया? चौबीस सौ। ऑलरेडी माइनस किया हुआ था दो हजार, हमें चौबीस सौ रुपए टोटल लेके जाना था, तो यानी नुकसान हो गया यहां पे। और नुकसान कितने का? चार सौ रुपए का। और चार सौ रुपए कहां दिखाएं? टू साइड डेटर के नाम से पीएफडी आएगा, ये प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट चार सौ रुपए। समझ में आई बात यहां तक? अगले पॉइंट पे चलते हैं हम। Z took over investment at market value. Z है ना, वो मार्केट वैल्यू पे इन्वेस्टमेंट को टुक ओवर करके ले जा रहा है, तो ठीक है जी, Z ले जाएगा ना, तो Z के कैपिटल को कम कर देंगे टू इन्वेस्टमेंट, और मार्केट वैल्यू जो है वो है सत्रह हजार छह सौ। सर अब इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड वाले में हमने एडजस्टमेंट में देखा था कि हमें मार्केट वैल्यू और कॉस्ट प्राइस के बाद एक होता है investment fluctuation reserve. Investment fluctuation reserve से कंपेयर करना होता है। तो यहां पे देखा जाए तो पहले पुराना मेरा जो था ना वो पंद्रह का था और मार्केट में है सत्रह छह सौ का, तो यहां तो हो गया फायदा। फायदा कितने का हो गया? छब्बीस सौ का। इस छब्बीस सौ रुपए को पता है कहां लेके जाएंगे? रीवैल्यूएशन के credit side by investment, by investment, और ये आ गया छब्बीस सौ रुपए। ठीक है, अब और देखते हैं आगे क्या है हमारा। अब ध्यान से देखो तो लाइबिलिटी साइड में इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व भी है, तो एडजस्टमेंट में हमने किया था कि किस तरीके से ट्रीटमेंट होगा, ये पार्टनर्स कैपिटल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले एसेट्स को हम एडजस्टमेंट कंप्लीट कर रहे हैं, जब हम आएंगे ट्रांसफर की एंट्री पे तो कर लेंगे। आगे कहता है liability for workman compensation 750 is to be created, यानी लाइबिलिटी जो है आपका वर्कमैन कंपनसेशन का 750 रुपए का बनता है। पहले से वर्कमैन कंपनसेशन था हमारे पास, तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पहले से 12,000 था, तो अब बोलता है कि 700 रुपए का क्लेम हुआ है, एक तरीके से क्या है ये क्लेम, तो सात सौ, सात सौ पचास है ना, 750 का क्लेम हुआ है तो 750 आ गया लाइबिलिटी में, जितना पार्ट क्लेम होगा आएगा लाइबिलिटी में।
बारह हजार। आ गया।
हमारे पास टोटल कितने थे? 12,000, 12,000 में से 750 का तो क्लेम हो गया, तो बैलेंस अगर मैं निकालू ना यहां पे ग्यारह दो सौ पचास बच गए।
ग्यारह दो सौ पचास अभी भी डब्ल्यू सी आर है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है। इस ग्यारह दो सौ पचास को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ओल्ड रेशो में पार्टनर में, तो बाय साइड में आ जाएगा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व ग्यारह हजार दो सौ पचास ओल्ड रेशो में, तो ये आ जाएगा हमारा थ्री, तो ये आ जाएगा छप्पन सौ पच्चीस, टू सैंतीस सौ पचास, वन अठारह सौ पिछहत्तर, ये आ गया, ठीक है, अठारह सौ पिछहत्तर ये आ गया। यहां तक समझ में आ रहा है। वर्कमैन कंपनसेशन के बाद आगे कहता है रिवैल्यूएशन में नहीं जाएगा।
अकाउंट में नहीं है।
रिवैल्यूएशन में कब जाएगा ये? जब हमारा लॉस से एक्सटेंड हो जाता है, ठीक है ना। इसके ऊपर मैंने एक दस बारह मिनट की गर्ल्स वाले बैच में एक वीडियो बनाया था मैंने, वो मैं आपको दूंगा, देखना। आईएफआर वाला तो बॉयज वाले बैच में ही करवाया था क्लियर। ये दोनों एडजस्टमेंट पंद्रह से पंद्रह मिनट का जरूर देखना, और इसको देखने के बाद आपको टोटल क्लियर हो जाएगा, इसमें कभी दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है ना, कभी दिक्कत आपको होगी ही नहीं। आगे देखते हैं हम, आगे क्या कहता है यहां पे, a liability four thousand include in the creditor not to be paid. एक लाइबिलिटी है चार हजार रुपए का जो क्रेडिटर में इंक्लूड है, उसे पेमेंट ही नहीं करना, तो ये क्या हुआ हमारा फायदा। तो सबसे पहले की बात करें तो टोटल क्रेडिटर कितने का है हमारा, टोटल क्रेडिटर है इक्कीस। इसमें से चार हजार रुपए को नॉट टू बी पेड का मतलब हमें पेमेंट नहीं करने हैं। जब हमें पेमेंट नहीं करना तो लेस कर देंगे यहां से नॉट पेड, और नॉट पेड हमारा चार हजार, और ये क्या हुआ हमारा फायदा हो गया, तो किधर आ जाएगा बाय साइड में, बाय आ जाएगा हमारा चार हजार रुपए क्रेडिटर के नाम से, क्रेडिटर चार हजार। चलो मैं एक बार इसकी जर्नल एंट्री पूछूं कैसे करोगे। क्रेडिटर आपका कम हो रहा है तो फायदा है, और क्रेडिटर कम होने का मतलब क्रेडिटर डेबिट होगा, तो एंट्री हो जाएगा क्रेडिटर अकाउंट डेबिट टू किसको करें, to revaluation account. Journal entry आएगा आपका, और कंफर्म इस बार एग्जाम में चांसेस जर्नल एंट्री का ही है। तो रिवैल्यू तो आपका क्या होगा, क्रेडिटर अकाउंट डेबिट, क्रेडिटर घट गया और टू रिवैल्यूएशन। और एक चीज और ध्यान रखना है, अगर रिवैल्यूएशन डेबिट जा रहा है तो नुकसान है, और रिवैल्यूएशन क्रेडिट में हो रहा है तो क्या है, फायदा है। गोल्डन रूल तो यही कहता है हमारा नॉमिनल का। आगे देखते हैं क्या कहता है, amount due to Z paid as follow. जो भी जेड का पैसा है उसको हम इस तरीके से पेमेंट करेंगे, और पेमेंट कैसे करना होगा, पांच हजार सड़सठ रुपए इमीडिएटली पेड करो, पांच हजार सड़सठ। तो पांच हजार सड़सठ पेड करना है तो उसको तो मैं कर देता हूं बैंक से पेड।
बैंक से पेड करेंगे जेड को पांच हजार सड़सठ रुपए, ठीक है ना, जेड को पेड कर देंगे पांच हजार सड़सठ। बाकी की लाइन क्या कहता है आगे, balance one year and balance three month draft fifty percent की बात कर रहा है, वो जब हम इसके ऊपर आएंगे तब करेंगे, ठीक है ना। आधी लाइन को तो मैंने कर दिया पेमेंट, बाकी बाद में करेंगे। अब देखते हैं फटाफट से हम बैलेंस शीट के आइटम को। सबसे पहले क्या है, कैश एट बैंक सत्तावन सौ पचास, तो कैश एट बैंक इनसाइड में लिखना होगा, बैंक में आपका सत्तावन सौ पचास, फाइव सेवन फाइव जीरो। इसके बाद अगले पॉइंट के डेटर कर चुके हैं, स्टॉक क्या है हमारा थर्टी थाउजेंड, तो स्टॉक हमने लिख दिया थर्टी थाउजेंड रुपीज का। इसके बाद क्या गिवन है, स्टॉक के बाद देखा जाए तो इन्वेस्टमेंट हो चुका है, पेटेंट हो चुका है एंड मशीनरी भी हो चुका है। गुडविल, गुडविल छह हजार रुपए। बैलेंस शीट में जब कभी भी गुडविल मिले उसे क्या कर देंगे, रिटर्न ऑफ। और रिटर्न ऑफ का मतलब टू साइड में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा ओल्ड रेशियो में गुडविल। छह हजार है तो बट जाएगा तीन हजार, दो हजार और एक हजार। एसेट साइड में तीन ही चीजें ऐसे गिवन होता है जो कि हम प्रॉफिट, अ, कैपिटल में डेबिट कर देते हैं। क्या क्या, एक तो गुडविल, एक प्रॉफिट एंड लॉस और एक एडवर्टीजमेंट सस्पेंस। ये तीनों अगर आपको एसेट साइड में दिखता है तो हम क्या करते हैं, उसको बांट देते हैं टू साइड में, और वो भी किस रेशियो में, ओल्ड रेशियो में। देखो सारा काम ओल्ड रेशियो में होता है, गुडविल जो प्रीमियम जो गेनिंग रेशियो में बढ़ता है बस एक ही पॉइंट है, बाकी सब ओल्ड रेशियो में है। इसके बाद आगे देखा जाए तो देखो इसमें एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर भी है बावन सौ पचास रुपए का, ये भी क्या होगा, टू साइड में आ जाएगा, टू एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर बावन सौ पचास, तो बावन सौ पचास डिवाइडेड बाई सिक्स, तो ये आ जाएगा छब्बीस सौ पच्चीस। हाँ जी छब्बीस सौ पच्चीस, इसके बाद टू सत्रह सौ पचास और वन आठ सौ पचहत्तर रुपए, ये आ गया हमारा इस साइड में। कोई दिक्कत यहां तक, कोई प्रॉब्लम यहां तक नहीं है। इसके बाद आगे देखा जाए तो लाइबिलिटी साइड में चलते हैं, क्रेडिटर हो चुका है, वर्कमैन कंपनसेशन हो गया, आईएफआर नहीं बांटा, तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व भी पार्टनर्स कैपिटल में बट जाता है, तो इसे कहां बांट देंगे, बाय साइड। लेकिन हमेशा नहीं बटता, ये भी मैं बता दूं आपको। इसके लिए आपको एक जो वीडियो लिखा हुआ है, दे-, आ, मैं हमने मैंने अपलोड किया हुआ है, उसे देखना होगा। और जो बच्चे आए थे क्लास में उनको तो पता ही है कि कई बार ये बटता भी है और कई बार नहीं भी बटता। आईएफआर इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के नाम से मिल जाएगा आपको। आगे देखते हैं हम इन्वेस्टमेंट के बाद कैपिटल। कैपिटल तो बैलेंस क्या होगा बाय साइड में, बाय बैलेंस C D. बताइए एक्स का क्या है? अच्छा हाँ बी डी आएगा। बताइए बैलेंस क्या है इसका?
अड़सठ हजार।
68,000। वाई का 32,000, जेड का 21,000।
बत्तीस हजार। इक्कीस हजार।
सारा इंफॉर्मेशन डन। अब टोटलिंग का काम प्रोसेस स्टार्ट होगा। टोटल सबसे पहले किसे करेंगे? रिवैल्यूएशन को। तो पता है जर्नल एंट्री करते हैं ना, तो सबसे बड़ी समस्या क्या होती है, हम एडजस्टमेंट की जर्नल एंट्री तो कर देते हैं, लेकिन हम प्रॉफिट की जर्नल एंट्री ट्रांसफर करना भूल जाते हैं, क्योंकि हमें प्रॉफिट पता ही नहीं होता। तो सबसे मेन पॉइंट जर्नल एंट्री में जो मिस्टेक्स करोगे वो इसके प्रॉफिट की एंट्री करनी आप भूल जाओगे या लॉस की, उसे जरूर करना है। कैसे करेंगे अभी जर्नल एंट्री भी देखेंगे तब देख लेंगे हम। तो यहां पे देखा जाए तो हमारा नुकसान ही हो रहा है यहां पे, और ये आ गया 7400, 7400, और बाय साइड में आएगा, बाय साइड में लॉस, और माइनस छब्बीस सौ माइनस चार हजार आठ सौ रुपए का लॉस आ गया, और ये बढ़ जाएगा एक्स वाई, आठ सौ रुपए बांट देते हैं तो ये आएगा हमारा चार सौ रुपए, दो सौ सड़सठ रुपए मान लेते हैं, और एक सौ तैंतीस रुपए। ये लॉस किधर जाएगा बताइए? टू साइड आ जाएगा, टू साइड आ जाएगा। रीवैल्यूएशन लॉस चार सौ रुपए, दो सौ सड़सठ रुपए और एक सौ तैंतीस रुपए। ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक? अब इसके बाद अगला पॉइंट, यहां तक सबको क्लियर है ना? ठीक है, और अगला पॉइंट अब क्या करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल को क्लोज। पार्टनर्स कैपिटल को क्लोज में सबसे पहले जो पार्टनर रिटायर हो रहा है ना उसको क्लोज करना चाहिए। तो रिटायर पार्टनर कौन सा है बताओ? तो जेड को क्लोज करते हैं। जेड में है इक्कीस हजार प्लस चौंतीस सौ अस्सी, तेईस सौ बीस, अठारह सौ पचहत्तर और एक हजार, ये आ गया उनतीस हजार छह सौ पिछहत्तर। और जेड का हम इधर देखे जाए, देखा जाए तो उनतीस हजार छह सौ पिछहत्तर, ठीक है ना। अब हम बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे। ऑलरेडी हम इसको कुछ पैसा दे चुके हैं जेड को, और जो पैसा दिया है ना उसको यहां माइनस भी कर देना चाहिए था मुझे जेड कैपिटल के नाम से। और कितने रुपए पेड किया था जेड को याद है?
सेवन, ठीक है, दे चुके हैं, डबल एंट्री हो गया है। अब माइनस अगर करें हम जेड को तो सत्रह हजार छह सौ माइनस पांच हजार सड़सठ और माइनस एक हजार माइनस आठ सौ पिछहत्तर और माइनस एक सौ तैंतीस, तो पांच हजार रुपए निकल के आ रहा है। समझ में आया? इसका बैलेंस क्या आ रहा है? पांच हजार। अब इस पांच हजार रुपए का तो लोन बन सकता है, लेकिन क्वेश्चन क्या कहता है कि आपका जो भी बैलेंस बचता है ना उसका 50% लोन बनाइए और 50% आप मान के चलिए कि हम इसको पेड कर देंगे तीन महीने बाद या तीन साल बाद, जो भी कहता है। देखते हैं क्या कह रहा है। कहता है कि 50% ऑफ बैलेंस, बैलेंस मतलब जो भी है पांच हजार है, within a one year balance draft three month. तो ड्राफ्ट का मतलब हम प्रॉमिस करते हैं कि आपको पैसे दे देंगे। तो सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए जब भी ड्राफ्ट पेमेंट की बात है तो बिल्स पेबल बनता है। क्या बनेगा? Bills payable. जब भी पेमेंट की बात आएगी तो बनेगा हमारा बिल्स पेबल। ऐसे सिचुएशन में हम 50% को बनाएंगे जेड का लोन और 5000 का 50% क्या होगा? पच्चीस सौ रुपए आ गया लोन में, और 5000 का ही बैलेंस 50% आ जाएगा बिल्स पेबल के नाम से पच्चीस सौ रुपए। मेन इंपॉर्टेंट जो काफी बच्चों का क्वेरी था, काफी बच्चों का डाउट था, वो ये है, ठीक है ना, बिल्स पेबल के नाम से आ गया। कोई दिक्कत यहां तक? चलिए अब हमने एक्स और वाई के अकाउंट को क्लोज कर लेना चाहिए, जो सिंपल है बिल्कुल। जर्नल एंट्री में देखा जाए तो जर्नल एंट्री में पता है क्या करेंगे, जब जेड को पेमेंट करना होगा तो बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, है ना, और जेड का डेबिट हो जाएगा कैपिटल। जब लोन होगा तो लोन क्रेडिट हो जाएगा और जेड का कैपिटल क्या होगा, डेबिट हो जाएगा। और बिल्स पेबल के केस में फिर से जेड का कैपिटल डेबिट होगा और बिल्स पेबल क्रेडिट हो जाएगा। एक्स का कैपिटल क्लोज करते हैं, एक्स का कैपिटल, एक्स के कैपिटल की बात करते हैं, अड़सठ हजार प्लस छप्पन सौ पच्चीस प्लस तीन हजार, छिहत्तर हजार छह सौ पच्चीस और छिहत्तर हजार छह सौ पच्चीस माइनस कर देते हैं, चौंतीस सौ अस्सी, तीन हजार, छब्बीस सौ पच्चीस और चार सौ। जी इसका बैलेंस आएगा टू बैलेंस सीडी और ये आ रहा है सड़सठ एक सौ बीस, ठीक है। वाई का देख लेते हैं हम अब, तो वाई का यहां टोटल अगर करें तो अड़सठ हजार, सॉरी बत्तीस हजार सैंतीस सौ पचास और दो हजार, ये आ गया सैंतीस सात सौ पचास, सैंतीस सात सौ पचास इधर लिखा, माइनस कर देते हैं जी, तेईस सौ बीस, दो हजार, सत्रह सौ पचास और दो सौ सड़सठ, ये आ गया हमारा इकतीस चार सौ तेरह। कैपिटल में लिख देते हैं, कैपिटल हमारा आएगा यहाँ पे, और कैपिटल आएगा एक्स का और वाई का। सड़सठ एक सौ बीस और इकतीस सौ इकतीस चार सौ तेरह। और एक बात याद रखना, जो बच्चे बुक के आंसर को मैच करते हैं, एक दो रुपए का फ्रिक्शन में फर्क आ जाता है कई बार, नहीं भी आता और एक दो रुपए का आ जाता है पॉइंट में राउंड फिगर करने की वजह से, जब पॉइंट थ्री थ्री वाला केस आता है, ठीक है ना। पहले ये देखिए रिवैल्यूएशन में कोई डाउट, पार्टनर्स कैपिटल समझ में आ गया। अब फाइनली बस हमें बैलेंस शीट को टोटल करना है, और ये एंट्री पोस्ट हमने ये वाला बीडी तो ले गए, इसको भी तो ले जाना होगा दोनों को, तो यहाँ पे लिखेंगे Z का लोन, सर Z का लोन 2500 और बिल्स पेबल भी 2500 रुपए। चलिए यहाँ पे आ जाएगा, इसको माइनस कर दे तो 17,000, इसको माइनस करेंगे तो 8,000, इसको माइनस करेंगे तो, इसको माइनस करेंगे तो सैंतीस, और यहाँ माइनस करके देख लेंगे, अभी रुक जाओ, सठ सॉरी सड़सठ एक सौ बीस, nine eight five three three और सत्तावन जीरो पचास पचास सड़सठ छह सौ तिरासी। अब आठ हजार, पैंतालीस हजार, सैंतीस छह सौ, छह सौ तिरासी और तीस हजार, ये आ गया एक लाख इक्कीस हजार दो सौ तिरासी रुपए। इधर का भी टोटल चेक कर लेते हैं, और कुछ रह गया क्या? इधर का टोटल मिस्टेक है आठ हजार है, मैंने अस्सी ले लिया शायद। आठ हजार, पैंतालीस हजार, सैंतीस छः सौ, छः सौ तिरासी और तीस हजार, ये एक इक्कीस दो सौ तिरासी ठीक है। अट्ठानवे पाँच सौ तैंतीस, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ, सात सौ पचास और ये आ गया एक इक्कीस दो सौ तिरासी, ठीक है। दोनों साइड मैच हो गया। अब जर्नल एंट्री करेंगे तो कुछ बातों को आपको फॉलो करना है, जो कि मैं इसको पूरा इरेज करके फिर कराऊंगा। सबसे पहले बैलेंस बीडी और बैलेंस सीडी का कभी जर्नल एंट्री नहीं होता, रूल नंबर वन।
इसका मतलब सर आपका कहने का मतलब यह है कि ना तो इसकी जर्नल एंट्री होने वाली है और ना ही इसकी जर्नल एंट्री वाली होने वाली है। बैलेंस बीडी और बैलेंस सीडी का कभी कोई जर्नल एंट्री नहीं होता। Rule number two, balance sheet के अंदर कभी भी किसी आइटम का जर्नल एंट्री नहीं होता। दो रूल पता चल गया। रूल नंबर थ्री, जब अमाउंट कोई एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर हो रहा होता है तो ट्रांसफर वाले की सिर्फ और सिर्फ हम कितनी एंट्री करते हैं, एक एंट्री करते हैं। बस ये तीन रूल ही फॉलो करने होते हैं हमें जर्नल एंट्री करते टाइम पे, फिर हमारा सारा का सारा जर्नल एंट्री हो जाएगा। यानी इसका भी जर्नल एंट्री करना है, इसका भी करना है, इसका भी करना है, इसका भी करना है और इसका भी करना है, अलग अलग करेंगे, इसका भी करना है, बट इसी की एंट्री यहां भी गया है, इसका नहीं करेंगे क्योंकि ट्रांसफर जब होगा एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट तो एक ही बार होगा। अब इधर आ जाते हैं, इसकी जर्नल एंट्री भी करेंगे, इसकी भी करेंगे, इसकी भी जर्नल एंट्री करना है हमें, ये भी जर्नल एंट्री करना है, ये भी जर्नल एंट्री का हिस्सा ही बन जाएगा, वो डायरेक्ट करेंगे। इन्वेस्टमेंट भी जर्नल एंट्री का पार्ट माना जाएगा, ये भी माना जाएगा, ये भी माना जाएगा, ये नहीं होगा क्योंकि ये कहां से आया हुआ है, ट्रांसफर से। लोन का करेंगे, बिल्स पेबल का करेंगे, बैलेंस सीडी का होगा क्या? नहीं होगा। बैलेंस शीट के एसेट साइड और लाइबिलिटी साइड का तो कभी होता ही नहीं। तो कितनी जर्नल एंट्री होगा ये हमें ध्यान रखना है। तो एक बार पहले लेजर फटाफट नोट करो, फिर मैं इसे, इसे इरेज करके एक एक करके जर्नल एंट्री मैं सबका करूंगा। एग्जाम के अंदर जर्नल एंट्री में चैलेंज पता है क्या आपके सामने? एक तो ये आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा और एक आपको ये दोनों अमाउंट कैलकुलेट करना पड़ेगा, यानी लोन तो निकालना ही पड़ेगा ना, उसका कितना है। तो इसके लिए आपको रफ में वर्किंग नोट करो या लेजर बनाओ, वो आपकी इच्छा रहती है। तो फटाफट से एक बार नोट करिए, फिर देखते हैं आगे। इसका जर्नल एंट्री भी हमें देखना है, जल्दी जल्दी नोट करना थोड़ा।